आपे गुर्चेला दी रीत चलोण वाली तार्त अनन्द पुर्दी संसार विच एक रुवायत प्रचलत रही है के जेश ने एक वारी अपने आपनू गुरू कहला लेया ओ सारी आजू गुरू ही रहा ना ता अपने जिऊंदे जी अपना वर्गा ओ गुरू बना सकेया अते ना ही ओ अपने शिश अगे सारी उमर निवेया पर आप न रायन कलाता अर जगमे पर वरेयो स्री गुरू नानक देव जी दे सनमुख बाबा लेना जी मन दी शांती और जीवन मुक्ती प्रावत करन वास्ते चेले दे रूप वच आए साथ गुरू गुरू नानक दे पाथसा जी ने अपनी आत्मक सत्या नाल जान दीपक ते दीप जगायो दी करामात करके बाबा लेना जीनु आपना रूप बना आपनी आत्मक जोत बाबा लेना जी वचतर के संपूरन गुरू बना आपने जिउंदे जी लेना जीनु गुरू अंगद देव जी बना के गुर्ता गदी ते बठा मता टेक उल्टी गंग वहा के एक इनकलाबी कारनामा कर वखाया बलवांड जी ने रामकली दी वार अंदर बड़ा संदर लिखिया है के गुर्चेले रहरास की नानक सलामत थी वदै सेह टिका दितोस जी वदै लुकाई हरान सी के जेडए गुरुनानक देव जी करामाती जोगियां नाथां पीरां फकीरां विद्वानां पंडतां राजे महराजें अमीरां वजीरां अगे नहीं निवे ओ गुरुनानक अज आपने शेश बाबा लैना जी अगे निवे हां किस कारण निवेहन वेखन ते पर्खन वासते लुकाई वही रांगत के आउंदी है ते बचन बलास दर्शन करक संतोष्ट होके जन दी है के ए बाबा लेना जी नहीं सरीर पामे बाबा लेना जीदा है पर जोट लेना जीदे अंदर गुर्णानक पात्षादी सामर तक वरत रही है जिना वेखिया ते अनपव गीता उन लेख भी दिता के संसार दे लोको जोट ओहा जोगत साए सह काया फेर पलटी है चु लैसो शत नरंजनी माल तक बैठा गुर हटी है ए प्रंप्रा नरंतर दसांस रूपां वेच जल चल दी रही पहले सत्गुर आपना रूप नाउनतों पहला शिखी दी पर्ख कर दे रहे ते पर्ख वेच पूरे उत्रन वाडेनू आपना रूप बणा आपना अधकारी थाप देंदे अजवी उसे पूर्णिया ते चल देया सिरी कलगी तर पात्षा जीने सिखी दी पर्ख कीती ते पर्ख कीती भी तलवार देना जो गुरू दे पाई पर्चे विच्चों पूरे नंबर लेके पास उत्रे साथ गुरू जीने उना नू ओ अमरत दी दात जेसनू स्रिष्टी दी होंदतों लेके होंदता का रिशी मुनी देवी देवते खोज़ दे रहे पर प्रावत ना होया अजेहा अमोलक अमरत जिस पर थाए स्रीगुरू अमरत दासाइब पातसाजी ने अनम्त सहीफ दी बाणी अंदर फरमाया है के सोर नार मोन जान अमरत खोज़ दे सो अमरत गुरते पाया साथकुर जी ने ओ अमोलक अमरत दी दात पर्ख विच पूरे उत्रन वाले मर जीवड़े नू परदान की थी अते उना पंजान दे समदाई नू संबोधन करके बचन कीता के पंच हो मैं नित वर्तत मैं हूँ पंच मिले से पीर अन पीर आज तों तो हानू पीरान पीर दा रुत्वा प्रदान कीता है तुसी मैंनू आपना आप पेट करके मेरा रूप बन गए हो तुसी खाल सा सजे हो हूँ तुसी पंजे गुरू दा रूप हो मैंनू भी खाल सा सजाओ ते गोबंद रायतों गोबंद सिंग बनाओ कहना बहुत सोखा है पर करनी करके दसनी बहुत अखी है सद्गरू पंजान दे अग्गे हाथ जोड़ खलो गए पंजाने सद्गरू कलगी तरजीदी दरसाई जोकत नाल पांच बाणियां पड़ खंडे बाटे दा अमरत त्यार कर गुरू पिता जिनु शकाया अते सारी खाल से दी रैद रैनी दरसाई इस दे नाल ही पंजाने गुरू दे पिता नु वशेश बेनती दे रूप वेच होर रैद दरडाई के पाथशा तुसीं जहां जहां खाल साजी साहिब तहां तहां अर अच्छेया रियायत करनी है अते खाल से दी हर अउकड हर विपता समें हर पीड समें खाल से दे अंग संग होके साथ दिना है सद्गुरा ने इस अविकार कीता अजहे अनोखे कारनाविनु वेख के ही पाई गुर्दास साव ने बचन लिखेने के वह परगटेयो मर्द अगमडा वरियाम अकिला वाह वाह गोबेंद सेंग अपे गुर्चेला गुर्देव जी ने सदा वास्ते खालसा पंथनु गुरु थावदता अते फर्मान कीता आतमा गरंथवेच सरीर पंथवेच अजवी ओहो अदकार जो सत्गुरु स्री गुरु गोबन सिंग साहव जी ने पंजान दे समदाएनू स्री अननपुर साहव दी पवितर तरती ते दिते सन्द खालसे पास उसे तरा काइम हैं जिस दी वरतों करके पांच सेंग सिखानों अमरत दी दाद परदान करके सेखतों सेंगदार उतबा बक्षिश कर दे हन अते समय समय गुरु रूप होके पंथख फैंसले लें दे हन ए सारियां बक्षिशां सारे अदकार अते आपे गुर चेला दे पूर ने स्री कलगी तर पात्सा जिने पावन पवितर स्री अननपुर साहव दी पूमी ते शिशोवत होके कीते सो जैयां बक्षिशां परी पावंतर तीनों वार वार नम्सकार करिए ते इना बक्षिशां तों अपने आपनों वरसाईए एस मकदस पुमीते बैठके अपने आपे दी पर चोड़ करिए के किते आपाँ गुरू बक्षिश तों विरवेता नहीं रहा गया जे मान शादी परे तम बक्षिशां प्राप्त कर लई होर देर ना करिए क्योंके समा अपनी तोरे तुरे आजा रहा है किते आपाँ पच्छड के पच्छतावे दी चोड़ी ना पैजाईए समें दी तोर प्रती पाईवीर सिंग दी रुबाई पढ़िए कि समा ना तां प्यार करनाल ना मिनता करनाल अटकदा है ना समें नू जोर नाल अटकाया जा सकता है समा अपनी तोर तुरे आजा रहा है समें नू ते केवल सफला कीता जा सकता है पाईशाय पाईवीर सिंग हुरांदा बचन है के रही वास्ते कात समेने एक न मननी फाड़ फाड़ रही तरीक समें खिजकाई कननी कि में न सकी रोक अटक जो पाई पननी तरिखे अपने वेग गया टप बनने बननी हो अजे संबाल इस समेनू कर सफल उडन्दा जामदा ए ठहर न जाच ना जानदा लंग गया ना मुड़ के आमदा समाता दोड़या जा रहा है सत्गरू स्री गुरू रामदासा पात्षा स्री राग अंदर फुर्मान कर देहन के सवेरे सूरज चड़दा है रात पै जानदी है रात सुत्यां भीत जानदी है देन कमा करा विच बतीत हो जानदा है एसे तरह नित करिया चल दी रहींदी है ते मनोख दी उमर काल रूपी चूहा कुत्री जा रहा है पर मनोख नू ए समझ नहीं पहिंदी के मेरी उमर ता मुक दी जा रही है सहबा दा पावन बचन तनगरु गरंद सहब पाथ सहजी दे पावन अंग अकताली उपर सशोबत है के दिन से चड़ा फिर आथवा रैन सबाई जाए आव कट है नर ना बुझा नित मुसा लाज टुकाए तनासरी राग अंदर पक्त कवीर जीदा बहुत ही पाव पूर्त बचन है जो तनगरु गरंद सहब जीदे आंग शेसो बन में उपर दर जाए के दिन ते पहर पहर ते करिया आव कट है तनशी जाए काल अहेरी फिरे बदिक ज्यों कहो कवन बिद की जाए सोदे ने आवन लागा मात पिता पाई सुत बनता कहो कोव है काका ए खेड साड़े उपर विवर्त जाणिया अजे समा है समझिये सोचिये ते आपने मनुखा जनमनों सफला कर लेए मनुखा जनमन सफला केवल गुरु चाली उपर चलेया ही गुरु वाले बणेया ही होना है गुरु दे हुकम दी कमाई कीतिया ही होना है क्योंके साथगु गुरु नानक दे पात्षा जिदा पावन बचन है के बेन साथगुर किनैना पायो सत्गुर विच आप रखियोन कर परगट आख सुनाया सिरी गुरु अरजंदे पात्षा एस तों वद होर की कैसक देने आप जिदा पावन फरमाना है कि हे पाई एवे परमप लेखे विच पैके अपना कीमती मुनुखा जनम बरबाद ना करो गुरु वाले बने तो बेना कोई जीववी संसार पवजल तो पार नहीं उतर सकेगा सहब बादा बड़ा कीमती बचन पले बनवाड़ा है कि मत को परमप ले संसार गोरबे न कोई न उतर सपार रहाओ जे गुरु वाले बने तो बेना जीवन दी सफलता होनी ही नहीं तो फिर आना का नहीं करनदा की फैदा जे गुरु चाली देता अरनी बन तो टेल वरतांगे तो आपने आप नाल ही तो खा करांगे स्याना मनुख आपने आप नालतो उखा ना करदा है ते ना होन दिन्दा है पर असी अनजान पुने विच आपने नालतो उखा करके दिन कटी कर रहे हैं सो आओ गुरू तो सेद लेए अते जल्दी तो जल्दी गुर्शिक मीद चलो गुर्चाली जो गुर्चा है सोई पालमानों हर हर कथा नराली एस बचंदे तार नी बन साथगुरां दे परुपकारांतों लाहा प्रावत कर आपना मनुखा जन्म सफला करिए अते अननदपुर सहव दी पावंतर ती ते साथगुरां वलों होईयां बक्षचानू अपनी चोड़ी वेच पवाआ के अपनी चोड़ी नू सफला करिए वड़ी करिए अपना जीवन सफलाए आते नाल नाल विचारां करिए जे सत्गरु कलगी तर जीने जो आप खोद अमरत दे दाते सान उना ने अपने आपने आपनु एस अमरत दी अमोलक दात तों वांजा नहीं रखे आ तब फेर एस अमरत दी दात तों सानू किमें शोट मिल सकती है नई मिल सकती कदाचत ने एस रीत नू अपनवना ही बवेगा अते खंडे बाटे दी पाहल लेके ही गुर सिख दे जीवन दी सफलता होवेगी सो इसले तरम दे कर्म करन ले देर ना करिये अते सद्गुरु गुरु अर्जन दे पात्सा जीदा पावन बचन हिरदे विच दिरड करिये के नै बिलम तरमं बिलम पावं आपने पले दा कार्ज करन ले कदाचत वी आलसनी करनी चाही दी सद्गुरु गुर्जन देवजी दा सोर्थ राग अंदर पावन बचन है ओसनू पढ़के ओसु पर अमली तौरते ओसनू अपने जीवन विच कमाउंड ली अपने जाए सेख कम पैदा करनवाली तर्त अनन्द पुर्दी सेख कम नू अपनी वक्री होंद हस्ती अथवा नियारे पन्दा सर्टिफकेट जाम परवानगी किसे होर कम पासू लैंड दी कोई जरूर्थ नहीं है सेख कम दे परगट होंदा दिन सोड़ा सो नड़न में दी वसाखी अस्थान सिरी अनन्द पुर्द साहिब अते दुनिया समने परगट होंदी थां सिरी केश कर साहिब है सेख तरमदा तरमी पिता तनगरु गोवन सिंग साहिब जी अते माता साहिब कौर जी खालसा कौम दी वंच सोड़ी वासी अनन्द पुर अते सारे सिंग सिंगनियां दा आपसी रिष्टा प्रा पैनांदा है अजेहा कौमी द्रक्त पाव नैशनल ट्री किसे वी कौम दा सारी दुनियां वेच किते नी मिल दा सिख कौम दा बाना वखरा तरम गरंथ वखरा रस्म और वाज वखरे उजादा टांगतरी का वखरा रेणी वखरी रहत वखरी जिंदगी दा निशाना वखरा मंतर पाव गुर मंतर अते मूल मंतर ये वख़रा मंगला चर्ण वक्रा, संसार बिल्कुल ही किसे कौम नाल, संसकार बिल्कुल ही किसे कौम नाल मेल नी खांदे उपरोकत सारे कुछ दे नाल नाल, इस दे संसकार बिल्कुल ही किसे कौम नाल मेल नी खांदे कोई वी नेम करम खालसा कौम दा खालसा पंथ दा किसे होर कौम नाल नहीं रड़दा पावें खालसे दे सनेरी असूल अते सिरी गुरु गरंद सहब जी दी सिखेया सर्ब मनुकताले सर्ब संजी है पर खालसे दी हर तरां चड़ दी कला वेख कोई तांग देल लोक खालसा पंथ दी नियारी हस्ती नू मिटाउन अते खतम करन वास्ते देन राथ अन्ना पैसा खर्च के तरां तरां दे मनसूबे बना अन होना परचार कर अन जान लोकाई नू गुमरा करके सिख कौमनो केसा तारी हिंदू सिद करन लई अते केसा तारी हिंदू बनाउन लई देन राथ पबाँ पार होई पैहन अते आए देन सिखी दे बेहतरीन असूलानों तरोड मरोड के आपने विच्चों पैदा होई सिद करन लई अड़ी चुटी दा जोर ला रहेन सिखी तो नावाखव ते सोजी हिन शक्ष जहे गुमरा कुन पचार परचारनों पर सुनके कई वारी सिखी अकीदे तों पले खवी खाजान देने परसानों मान अते फकर होना चाईदा है आपने नियारे अते अडरे पांते साथगरू जी ने सारे परमपे खातों नियारी सिख कौम दी साजना कीती है औसी सिख हाँ और ते सिख ही रहांगे आज फिर सब कुछ जान देया हुए है ए लोग सिख कौम नों हिंदुआ दा हिसा दर साके अपनी कुटल नीती दा प्रक्टावा शर्याम कर रहे ने एसे संदर्ब वेच चीफ खालसा दिवान दे आनरेरी सकतर सरदार पक्त सिंग जी अंड़की ने चीफ खालसा दिवान दे चोण में अकाठ वेच कोज समा पहला जतीम खालने दे हाल वेच होई अकतरता वेच जन तक तौड़ते जो वारता संग्दानल संजी की थी सितकार जोक्षंद बाबा सेवा सिंग जी एस पुस्तक वेच ओसदा जिकर इस तरह कर देने के पाग सिंग अंखी हुरांदी विजय राजा संधिया नाल होई एक वारता लाप ओसनू इत्थे संजा कीता जा रहा है जो बाबा जी लिख देने के मैं अपने कना नाल सुनी अते एस वारता नू सुन के पढ़ के वाच के पता चल जावे के सिख कौमनों केसा तारी हिंदू दर्साउन दी चाल किमे रम होई बाबा जी लिख देने के अंखी जीने परे अकटवच दसेया के विशव हिंदू प्रीशद दी मुडली ट्रस्टी जनसंग ते पारती जन्टा पार्टी दे मुडले लीडरां दी कतार विच्चों राजमाता कहलाउन वाली बीबी विजय राजा सिंदिया ने चाली पंताली साल पहला उचेचा संपरक करके मेरे पास रात ठहरन दी इच्चा परक टाई अते फोन ते आकिया कि अन्खी साब मैं अमरत सार आ रही हूँ रात मैं आपके साथ खाना खाऊंगी और सुबह मैं तुमारे लान में बैठकर चाई पी कर वापस चाऊंगी मैंने आप से कुछ जरूरी बातें सांजी करनी है अन्खी साब ने किया कि बहुत अच्छा बहुत वधी है चंगी बात है मैं आपका इंतजार करूँगा अन्खी जी दे दसनम पतावक मित्थे होई दिन ओ समयंसार मेरे कर पजगी ते अन्खी जी ने दस्या कि उना ने भी बनदा मान उसनों देता है रात दा खाना खा थोड़ियां गल्ला बातां कीती हैं उसने अराम कीता है सवेरे नाश्ते दे समयं असी चापणी ते होर समान बाहर लान विच रखे देता है कुझ कु करिंदे उसनल आई सन कुझ साड़ी वलों महमान वाजी वाले बंदे सन वेजे राजा सिंदिया ने सारे नों एक पासे कर देता ते उना नों कैदता के मैंने कुझ जुरूरी बातें अनकी जी से संजी करनी है अनकी जी ने दस्या कि महमी हरान सां कि ईसने केड़ी ए जही गल्ला है जो मेरे नाल वकरे तर ते संजी करनी है जिस करके इसने अपने निक्ट वर्तियानों भी परे कर देता है सो खैर विजे राजा सिंदिया ने चादा कापहात विच फड़ेया कोट परेया ते नाड ही संबोधन करके कहन लगी कियानखी जी आप चीफ खालसा दिवान के सेक्टरी हो चीफ खालसा दिवान सिक्खों की बहुत पुराणी नमाइंदा जमात है आप मुझे एक बात बताईए कि हिंदू लोग बार बार ये कहते हैं कि सिक्ख हमारे भाई हैं वैं हमारे से हमारी रिखवाली के लिए जुदा हुए थे परन्तु आप सिक्ख लोग हिंदू भाईयों के प्यार को ठुकरा कर कहते हो कि सिक्ख हिंदू नहीं है सिक्ख हिंदूं से अलग है आप सिक्खों को हिंदूं के भाई बाई बाणने में क्या इतराज है विश्व में भाई भाई का रिष्टा तो बहुत नजदीकी और बहुत गैरा होता है सिख एस नजदी की रिष्टे को क्यों नहीं मानते आप मुझे बतलाईए अन्की जी ने उस परीसवा बज़ दस्या के विजे राजा सिंदिया दे एस सवालते उना उत्र दता के सिंदिया जी सिखतां किसे नाड़ भी नफरत नहीं कर दे सिखां लईते हिंदू, मुसल्मान, इसाई, बुद्धी, जैने सारे एको जैने ते सिख सारे विश्वनों, सारे संसारनों एक पिता, एकस के हमबारक, दरसा के सबनाल प्यार कर सरबात दा पला मंग दे हैं सिख लईतां किसे कौम नसरनाल कोई भी मनुक सबन्द रखदा होवे ओ, साड़े वास्ते साड़ा प्राही है ए उत्तर सुनके राजमाता कैन लगी भाग सेंग तुम हमारी बात नहीं समझे हिंदू कहते हैं कि सिख हमारे केसा तहरी हिंदू भाई है पर आप बार बार इनकार करते हो आपके जो लीडर लोग हैं वो भी अखवारों में बियान देते हैं कि हम हिंदू नहीं हम वक्री कौम है अन्की जी ने दसेया कि मैं उस बिबी नो कहा कि असी सारे नो प्यार कर देयां पर आ जान देयां पर जो तुसी गाल लग कही है उस दा पूरा पता में नो हुन लगा है अन्की सहीव ने विजे राजा सिंदिया नो आख़ा कि सिंदिया साथ तुसी दास जो हिंदू मत दे बड़े विदवान होए ने उना ने लिखिया है कि जेस शक्स दे जीव दे शेय अमल शेय असूल आपसवच मिल दे हून उना दा आपसी मेल जोल सैजे ही बन जन्दा है कोई जदन नहीं करना पिन्दा तुलसी जी दा फ्रमान है कि आशा इष्ट उपाशना खान पान पहरान आशा जिस दे जीवन दा आशा एक होवे इष्ट तरमे को होवे उपाशना उपाशना दा टंगतरी का संजा होवे जिस दा खाना संजा होवे पीना संजा होवे जिस दा पहरावा इकोजया हुए आशा इश्ट उपाशना खान पान पहरान तुलसी जिनके खट मिले सोई मिले आजाए जिना दे ए शे लखन शे गुण आपस विच मिलदे होन ओ आपस विच मेल मलाप उना दा सेज्जी बन जन्दा है पर साड़ाता हिंदू प्रावान ना इश्ट ना आशा ना उपाशना ना खान ना पान ना पहरान कुछ भी नी मिलदा असी के में हिंदू आदे के साथा रही हिंदू प्राव हुए सरदार पाक संगी ने दस्या के मेरी एग अलसुनके विजे राजा सिंदिया जो कट्र जान संगी ते विशव हिंदू प्रिशत दी ट्रस्टी सी सिरहला के कैन लगियो हो अब बात मेरी पकड में आई है मैं ची तरह समझी हूँ अब मैं जब वापस जाओंगी तो अपने हिंदू वीरों से नवेधन करूँगी कि अगर सिख आपके केसाधारी हिंदू भाई नहीं बनना चाते तो आप लोग केसाधारी होकर सिखों के भाई बन जाओं अगर सिख लोग आपके केसाधारी हिंदू भाई नहीं बनना चाते तो आप लोग केसाधारी होकर सिखों के भाई बन जाओं अनकी जी ने किया कि ओस्वेले ता मैं उसनों कोई जवाब ना देता पर समझ मैं गया मता मेरा ठणक गया कि आउनवाले समय वेच सिख कौमली कोई नवी मसीबत जरूर खड़ी होवेगी इनियां को गलां बतां कर थोड़ा समा होर बात चीत विच बीतेया ते विजे राजा सिंदिया ने साथियां समेथ वदाईगी लई ते अनकी जी ने दस्या के एगल उना ने एक दो होर हितैसी सजना ना संजी की थी ओ बड़े दूरन देशान एक गल सुनके ओ कैन लगे याण की राजस्तान दी राजमाता अपनी बोली वेच तां सानू सब कुछ कह गी है ए तां हुन सानू समझ पई या जा नहीं एहुन समा दसेगा ते थोड़े ही महिन्या वेच जानसंगिया ने राश्ट्रिये सिख संगत आर एस एस हूंद वेच लायां दी जनांदा सुरूप सिखावरगा खुलियां दाडियां किरपाना उपरों दी सिर्थे केस ते दस्तार पर अंदरों विचारता रा कटड हिंदू अंकी जी कहान लगे कि ओस दिन दी गाल जदों साकारता दे रूप वेच संगने आई माननू बड़ी चिंता लगी के हिंदू इजम सिखी सुरूप वेच सिखां दे रूप वेच को स्पैट कर गया है अजहे हलातां विच जी बबेक बुद्धी नाल सिख ना विच रया ता आर ऐस ऐसदा अजगर सिख कोमनू सहजे सहजे निगल जावेगा ते आज आपां वेख वी रहे हां जो वरतारा साड़ी समने पाईकान सिंग जी नाबा ने हम हिंदू नहीं सरलेख हेट एक पुस्तक लिखी सी जिस वेच हर पाकते उनाने बड़ी विद्वता नाल गुर इतिहास गुरू हुकम अते आनमतियां दे इतिहास विच्चों हवाले दे के सिद कीता के सेख एक वक्री कौम है सिख कौम दा किसे वी होर कौम नाल कुझ भी नी रालदा एस उस्तक दे कुझ अंच आप संगतान दी सेवा वेच इतिपेट कर रहे हैं जिनानों पढ़के सिख कौम दी अडरी हस्ती सबंदी किसे किसम दा प लेखा बाकी नी रह जानदा अते परपक रूप वेच सामें सबस्ट हो जानदा है के सद्गुरा ने मेहर करके हिंदू, मुसलमान अते होर मतांतों बिलकुल नवेकला सदा हांत ते नवेकला ही सब कुझ परदान करके एक नवेकली वक्री सिख कौम पैदा कीती है मंतर हिंदुआं दा गाइतरी मंतर मुसल्माना दा कलमा पर सिखान दा जपजी वा पिली पोड़ी मंगलाचर्ण हिंदुआंदा ओंग श्री गनेश आयनमों इतादक मुसलमानादा बिस्मिल्ला अते सिखांदा मंगलाचर्ण एक ओंगार सत्गुर्परसाद मुलाकात वेले हिंदु राम राम नमस्तियादक केंदेने मुसलमान सलाम और सिख आपसविच मिलदे समें वाहिगरुजी का खलसा वाहिगरुजी की फते दी साज़ पहुंदेने तारम दे पुस्तकां हिंदुआंदे वेद मुसलमानादा कुरान सिखांदा सत्गुरु स्री गुरु गरंसाई तीर्थ हिंदुआंदे गंगा गया प्रियाग इतादक मुसलमानादा मक्का मदीना और सिखांदा तीर्थ सिरी अमरसर साहिब अब चल नगर आदक और सब दों मुख वाहिगरुदाना तीर्थ हमरो हरकोना मंदर हिंदुआं दे ठाकरदवारे शुल्यादक मुसलमाना दी मस्ज़द और सिखांदे गुर्दवारे तर मिशाला पूजन दी दशा पूजा करण दी दिशा हिंदुआं वलों पूरब वलों मूँ करके अपनी पूजा कीती जन दी मुसलमान पस्चंबल ते सिखान दा अकीदा चारों दिशा एक सार किसे नाडवी नी मिलदा इशनान दा वेला हिंदुआन दा सूरज चड़न वेले मुसलमान दा वजू निमाज तों पहला ते सिखान दा इशनान अमर्त वेले संदिया शामदा समा हिंदुआ दा गायतरी पढ़के तरपन करके पाव पितरा नमेत चड़दे वाल सूर्जवाल पाणी देना और मुसल्मा ना दी नमाज पढ़के ते सिखानदा नितने जपजी छापऑ साहिब सवेए चौपई अननदसाहिब करके हिंदुआं दा गाइतरी पढ़के संधिया हुंदिये मुसलमाना दी नमाज पढ़के ते सिख अपना नितनेम करके संसकार हिंदुआं दे जनेव मुंडन इतादक मुसलमाना दी सुन्नत ते सिखां दा अमरत शकना चेन हिंदुआं दा शिखा पाव बोद्धी सिरते चोटी रखनी तेलक माला जनेव तो ती मुसलमाना दा शरा मतावक मुशां दे तंबादक लोणा और शिखां दे चेन हन केश करपान कंगा कडा के किशेरा पूजे लोग हिंदुआं दे हन ब्रामन सन्यासी मुसलमाना दे सियद ते मौलवी ते सिखांदा गुरु खालसा अपने एश्टिदी पेटा परशाद हिंदुआं दे है चूरुमा लडू फाल इतादक मुसलमाना दे दुंबे बकरे अधग दी कुर्बानी और सिखांदे कडा परशाद इस परकार एना विचों कोई एकवी सिखांदा दूसरी कौम दे नाल नहीं रड़दा पाइसंट ओक सिंग जीने सुरज परकाश विच हिंदूवते मुसलमान तों सिख कौमनू न नियारा दर्साया है के पूरु अधे हिंदू तरुक है दोए अब ते तीन जानिये होई यानि ग्यान संग्ज ने पंथ परकाश वेच सिख पंथ दा हिंदू तरक तो नियारा होन दा जिकर जो कीता है वो इस तरह है और उत्थे होना खालसा कौम दी रहत रहनी ते खालसे दे गुनवी बियान कीते ने पाई सब लिख देने के हिंदू तरकन ते है नियारा खालसा जो है हिंदू तुर्कन ते है नियारा फिरका इनका अपर अपारा बिया निका ना ए करें है बेदी गड़ के व्या करना इतादक बिया नका ना ए करें है पोगत अनन्द आनन्द पड़े हैं पाव सिख अनन्द का आरज कर दे हैं सेंग सिंगनी जो मर जाए हैं, बांटत हलवा तुर्थ बने हैं, कड़ा प्रशाद बना के किसी दे मिर्तकते भी बरतों देने, किरेया करम करावत नाहीं, हड़ी पाए ना गंगा माहीं, कर्त दसहरा गरंथ पड़ावत, असन बसन गरीबन को द्यावत, कंठी जंजू तिल्क नात रहें, बुत परास्ती कदे न करहें, एक रब की कर्त बंदगी, रखत न औरन की मुशंदगी, वेद पुरान कतेव कुरान पढ़त सुनत नह मानत कान, गुरु नानक जो कथी कलाम, तांपर रखत इमान तमाम, एक ही बरतन मैं सबका हूँ, अब वैहात पिलावतता हूँ, खाना भी एकठे सबक हैं, सके बीर आपस में वे हैं, जात कोत, कुल किरिया नाम, कर्म तर्म, पित माता काम, पिशले सो तज देत तमाम, इस तरह अगांजा के फरमों देने, बलक जो दीन हमारे आवाए, मुका पा फिर इन में जावै, तिसको भी ये सुदा शिकाए लेत मजब में तुर्त मलाए, तत खालसा, गुरू का जाहर कहत चुरासी तो है बाहर, हिंदू अन्य तुर्कु काने सिंग गुरू के सबतों सियाने, मुसल्मान हिंदुन ते नियारी, रीत इनों में है पल सारी, प्रेम पीड ग्रह पीड ना मानत, मड़ी मसानी को ना पशानत, गंगा तीर्थ ए ने जावैं, सुतक पातक नहे मनावैं, जंजू तिलक का शापाता रहें, शरा हिंदुन की नह पाराएं, बोदी तोती तुलसी मालाएं, होम शराद ना ख्याहे संबालाएं, मानत हैं निजमजब चंगेरा, हिंदू कहेते खिजत वदेरा, रीत हिंदुन वारी जेती, ताजराखी इन सब बेदतेती, बने रहत सब के सके बरादर, एक को दूसर देवत यादर, है इनमें इतफाक महान, सिख, सिख पैवारत प्राण, पाईसाई पाईसंतोक संग्जी ने सूरज प्रकाश वेच बहुत इस पाष्ट शवदां वेच, खालसा पंथ दे नियारे पंदा जिकर इस्तरा कीता है, कवेट माने नाहि वेद पेद सिम्रत पुरानन कै, पूजतना पैरों पूत गिरजा गणिंदू है, थेत वार शक्न महूरत न जाने कश, राहु केतु शनी शुकर चंदरमा दनिंदू है, जात पात मंतर जंतर तंतर वरत श्राद होम, संदेया सूत काद को विशवाशी नह बिंदू है, दशमेश को सपूत खालसा है पेन पंथ, महा है अग्यानी जो यांको कहे हिंदू है, दशमेश को सपूत खालसा है पेन पंथ, महा है अग्यानी जो यांको कहे हिंदू है, मानत है एक को अनादी और अनंत नित्य, तिस ही ही ते जानत हैं सर्ब पसारो, किरत की उपाशना ना करें करतार त्याग, एक गुरू गरंथ की यो आपनो अधारो है, जात, पात, पेद, प्राम, मानतें मिटाए कर, सब को सहोदर, सोकर्त पेयारो है, हितकारी जग को, पैजल माहि, पंकज जयों, गुर्देव नानक को खालसा नियारो है, पाईकान सिंग जी नबा इसे पुस्तक विज लिख देने विद्वा किया, पाव खालसा सजन वेले जो कर्न जोग उपदेश गुरू पंथन दिता जानदा है, कि आज तुहाड़ा जनम सत्गुरू दे कर होया है, पिछली जात, पात, वर्ण, गोत और मजब आदक सब मिट गए, एस वास्ते आपना पिता गुरू गोवन सिंग और माता साहिब कॉर्मान के जानम पटनेदा और वासी अननदपुर्दा जानना है, अमर्दवेले नित इशनान करना और किरिया अती स्वाश रखनी, जाप जाप सवईये चौपई अननद रहरास और सोलेदा नेम और प्रेम साथ पाड़ करना, केस, किरपान, काच, कंगा और कड़ा इना पांज कक्यां दी रैत रखनी, सत्गुरुदे पुत्र होन करके आप सब सके पाईयो, इसलई खान पान वर्तन विहार आदक दा वरताओ आप सवेच पाईयावां करना है, दसां सत्गुरा नू एक रूप जानना, और उना दा उपदेश रूप गुरुगरंत सैवनू मनना, और खालसे नू गुरुदा सुरूप जान के मनों तनों सेवा करनी अते आग्या पलनी, तर्म किर्थ करके निर्भा करना, आपनी कमाई विचों दसांद पाव दसमा हिस्सा गुरु अर्थ कड़के पांथदी उन्ती वास्ते पांथदी सेवा विच अरपन करना है, पांथदे कामनू आपना कम जान के तानमान और तन करके सिरेच नौन दा जितन करना है, परूपकारनु मनोखदे और सिख तरम दा परम करतब समझने विद्या दा अबयास करना खास करके गुरमखी और खालसा तरम पुस्तकांदे पूरे ग्याता होना और शास्तर विद्या वा कोडे दी सुवारी दे पूरे अबयासी बनना मान नीवा, मात उची रखनी, दस्तारा कौमी चिन ते केसां दा रख्यक समझ के सीज पर सजोना गुर्म खांदा साथ संग करना, मरने परने आदक सारे संसकार गुर्मत अनसार करने है गुर्मत दे परचार ते परसार दा पूरा यतन करने, गुर्परववा विच जोड मेले, उत्सव और कथा कीर्तन करने आपने मालक दे पके नमक हलाल रहने, खालसा तरम दे निजमा अनसार जथे बंदी दे गूड मंतव दे लाव समझ के एक सूत वेच परोई रहने लड़कियानोँ अनवेद रखना, पावर काननाक आदक वीच शेक नि करने लड़कियान दे लड़कियानोँ अनवेद रखना और उनानो पुतन जेहा जान के विवहारक और तरमक वीद्या दे लाइक मनणा है जे कोई कम तर्मंबरोद हो जावे तां खालसे दे दिवान वेचे हाजर होके तनका बक्षवा लने इस दे नाल नशेद वाक्या है खालसे लई ना करन जो करम जो द्रिड करवाई जन्दे हैं एक अकालतों शोट सेखने किसे होर देवी देवते अवतार और पैगंबर दी उपाशना नहीं करने गुरू ग्रंट साहव तो बिना किसे होर तर्म पोस्तक विच निश्चा नहीं रखना जन्तर मंतर शकन महूरत ग्रे शराद हूम और तरपन आदक परमरूप करमा विच शर्दा नी रखनी सेख बिना होर नाल साक सबांद नी रखना मीने मसांद तीर मलिये नडी मार कुडी मार और सेर गुमा नाल वर्तों वियार नहीं करना प्राने समय विच सेर मुनना सेर वड़न दे तुल मन्या जान्दा से जिस दी ताईद महापार्थ और मनू सिमर्ती आदक पुस्त का तो हुंदी है गुर्मत विच भी सेर गुम दा अर्थ सेर खो देन वाला कीता गया है अर्थात सेर मनौन वाला आपना सेर गुम कर लेंदा है मीने मसांद तीर मलिये नडी मार कुडी मार और सेर गुमा नाल वर्तों वियार नहीं करना एना तो शुट जो कोई पांथवेच तड़े बन के वैर वरुद फलावे और अपनी गुर्याई थाप के दास सतगरांदे आशेतों वरुद चले उसनाल कदे मेल मलाप नहीं करना कदे नी वर्तना चोरी यारी चूट अनियाए निंदा शाल कप्ट विश्वाशकात जुवा आदक अवगुणादा सदा त्याग करना मदरा आदक पावश्राव आदक सारे अमल सारे नशे बुद्धी और बल नाशक जान के त्याग देने सेखदा अद्धा नाउ निरादर बोदक नहीं लणा बजन करके कदे नी हारना चंचल इस्त्रियां दे पैरन जोग कुसुंबे आदक रांग और गैने नहीं पैरने शास्तरानों अपना पूशन अपना गैना समझ के सदैव तारन करना किसे देवी देवता और मडी मठ पर चड़या होया प्रशाद अंगीकार नहीं करना किसी प्रकार दी सुखणानी सुखणी बेगाना हाक रिश्वत आदक कदे नी लणे गुर्दवार्यां तो बिना होर कोई आपना तीर्थ और ताम नहीं समझना गुर्णानक पंथी जितने पेख मातर और गुरु करदे सिद्गी सिख हैं उना नाल कदे वैर वरोध ईर्खा नहीं करनी और किसे नू हानी पहचोन दा संकल्प मातर भी मनविच नहीं लेउना तेरे पाने स्रबात दा पलावाक अनसार सब दा हेत चोना केसानू कल्पनी लोणी चिटे केस नहीं चुगने कन्यादातान अंगीकार नी करना याचना कदे नी करनी रणविच पेठनी देनी पाइनांदलाल साहिव तो सीफोसना विच गुरु सहिवनू सरबोतम कथन करदे होए गुर्मत नू हिंदू, मुस्लमान, इसाई आदक तरमातों पिन और स्रेश्ट लिखदे हन यता बलंदतर अजहनुदात वल तुरकात वल कुफरात वल इसलामात वल तुरेतात वल इंजिलात वल जबुरात वल फुरकानात वल पीरात वल पेगंबरात इसदातात पराज ये है के हिंदू, तुरक, इसलाम, यहुदी, इसाई, दौदी, मुसलमान, पीर और पेगंबर आदकांतों, गुरु साहव अतियंत, उच्चेहैन, अर्थात, सिख तरम, सर्व तरमातों, श्रोमनी हैं एथे पाईकान संग जी नबा, अपने हिंदू, पाईयानों, संबोधतों के केंदेने, के प्यारे हिंदू भाई, इना प्रमानातों आप देख सक देओ, के सत्गुरु दे सेख, हम हिंदू नहीं, मान उकत नहीं आख दे, पाव के एमी मनमर जी नाल नहीं केंदे, जे आप, जे में हिंदू वीर केंदेने, पाईशाव लेख देने, कि जे आप सिखानों हिंदू विचो निकलने कारण हिंदू मन देओ, दलील दिती एवना एते, कि जे हिंदू लोग सिखानों हिंदू विचो निकलने कारण हिंदू मन देओ, ता एसाइयानों जो जो और वो भी अपने आपनों क्यों नी मन दे दूजे तरमादा हिस्सा और खास करके जो हिंदोस्तानी हिंदुआं विचों निकल के इसाई और मुसल्मान बने हान आप उनानों हिंदु क्यों नी आख दे जेड़े तो आडे विचों निकल के एसाई और मुसल्मान बने हन फिर उनानों भी आपने पाई आखो उनानों तुसी हिंदू क्यों नी आख दे फिर पाईसाव अगली दलील देने के खान पान दे लिहाज करके क्या इतने मातर करके सब मजभी रीतियन सार एक को कह जा सकते ने नहीं और एस विशे पर जो साठे तरम पुस्तकांदी राए है ओ भी आपनों सनौनी मनासब समझ दे हैं जिस्तों आप समझ लोगे कि सिखा अते हिंदू आदा खान पान विच कितना पेद है गुर्परता अब सूर्ज ग्रांत विच लिखे आए मोने कर आहार नह खाना चाहे सिंगा दा शूत शाद दा वैम नहीं पर पुवित्रता दी पारी में मह अन्या तरमादे हथों खान पान करनाल पुवित्रता विच रहत अनुसार अनेका विगन पेंदेने सो इस करके आखे मोने कर आहार ना खाना जात पात को पेदना कोई चार वर्न अचव है एक होई जे हिंदू आनल सागनाते हून करके सिखानू तुसी हिंदू आख देव ता यहुदी इसाई बुद्धी जनावच जपानी और चीने शामल हन आद के दिलिएा आपसवे जे रस्वेज रिश्टेदारियन हुदीचे क्या एे रिश्टेदारियन दे सबंद मातर करके आपने तरमतों एपततमने जन दे हैं और आपनो तवारिक तो पता लगया होना है कि किसे वेले मुगलिया खानदान दे नाल हिंदुआं दे साक नाते भी हुंदे से पाई सावने थे दलील देती है पाईकान संग जी ना बाने के तिहास तो पता शायद हिंदू वीरो आपनो लगया होना है कि किसे वेले मुगलिया खानदान दे नाल हिंदूआं दे साक नाते भी हुंदे सन और ए बात भी परसिद है के न शेरवा ने क्रिस्चन बादशा दी बेटी मारस नाल विया कीता सी और उस्तों पैदा होई बेटी हिंदू चुडा मनी राजा अराना उदे पुर्णू विया ही गई सी और बाबल दे बादशा सिलियूकस दी पुत्री दा राजा चंदरकुपत नाल विया होया सी और हडिमबा अलूपी आदक इस्तरियां जनादा सबंद पार्त दे शुरूमनी पुर्शा नाल होया सी हिंदूनिया नहीं सा उनादा तरम हिंदू नहीं सी और हिंदू आदकानल सबंद करन बाबत जो सिख तरम दी सिखा ले आ गया है ओ भी यह थे आपनों शुनों दे हैं रहत नामा पाई चॉपा सिंग जी वेज दर्ज़ है नाता गुरू के सिख नाल करो रहत नामा पाई दिशा संग जी विज लिखिया है कन्या को मारे मोने को कन्या देवे सोतन खाया है सिख को सिख पुतरी दई सुदा सुदा मिल जाए दई पाधनी को सुदा अहे मुख अमी चुआए गुर्परताब सूरज गरंथ विच इस तरह लिखिया है कि कन्या देवे सिख को लेवे नहीं कशदाम सोई मेरा सिख है पहुंचाए गुममताम इसे परकार साड़े तारमक गरंथ प्रेम सुमारग विच लिखिया है कन्या जब वर पराप्त होवे तब संजोग करे शोटी बालकी का संजोग ना करे और संजोग ऐसी को लबेखे करे जित्थे सिखी अकाल परुखदी होगे ते जे हिंदोस्तान विजरेन कारण सिखानू हिंदू समझ देओ ता असाई मुसलमान आदकनू भी आप हिंदू जानू जे देश दे रहन करके ओ हिंदू हान ता सानू भी हिंदू अर्थात इंडियन कहोण विज कोई तराज नी सो मुसलमान असाईयानों भी ओ हिंदोस्तान विजरेन करके हिंदू मननो अगाँ पाईसा पाईकान सिंग जी नाबा ने हम हिंदू नहीं पुस्तक वेच ए दलिल देती है के जो हिंदू विरो आप आख़दे हो के हिंदू पाद दे अर्थ बहुत उत्तमहन इसनू फार्सी पाद समझ के गलानी नी करनी चाहिए और अपने अर्थ दी ताईद वेच राम कोश, मेरत अंतर परकाश और कालका परान सानू देखने दसे हैं सो इस पर साड़ा एक अथन है के सिख तर्म अनसार कोई पाशा, देवबानी और मलेश पाशा नहीं केवल वदेशी बोली दा पाद होन करके गलानी योग नहीं और आप दे निश्च अनसार जे हिंदू पाद दे अर्थ उत्तम हन ताप अनू मबारक होन असी कदे नहीं आख दे के हिंदू बुरा नाव है क्योंके किसे दा मात चाहे किहो जया नाव होए उस विच दूसरे मात दे आदमी नो कोई तरक नी करनी जाए दी साड़ा ए निश्च चाहे किसे दे मात दा चाहे किना ही किहा ही नाव होए उस विच दूसरे मात दे आदमी नो कोई तरक नी करनी चाहे दी जैसे जोगियां दे बारा फिरक्यां बिच्चों एक दा नाम है पागल पंत जे असियोना नो समझाओन जाएए के तुसी आप नो पागल पंती ना कहाओ तसाड़ी मूर्खता है और हिंदू नाउ संस्क्रत है जब फार्शी एस गलनो संसार दे सारे विदवान जान देने और आप दे प्रसित कांची नवासी पंताली पंटता ने साल 1902 विच विवास्था दिती है के हिंदू यवन संकेत पाद है इस कारण हिंदू कहोणा सर्वथा अनुच्चत है पार्थ तारक आदक रसाले में वच एही लिखेया जान दा रहा है के हिंदू नाउ मलेशांदा रख्या होया है इस वास्ते आरेय लोकानों कदे हिंदू ने कहोना चाहिए और ना आरेय वर्तनों हिंदोस्तान आखना लोडिए हिंदू पाद वेदां, खड़ शास्तरां, सिमर्तियां, रमायन, महापार्थ आधक फुस्त का विच असी कदे नी देखिया अस चर्जदी गाल है के हुण आप दे कोशा और पुराना विचों पंड़त जीदी किरपा करके निकड़ाया है पर केहा चंगा हुंदा जे ए उद्दम एस चर्चा दे उठनतों पहला कीता जान्दा विद्वाना नो हुण आपना ए जतन निस्फल जापदा है सानु एस वेले आप दे मुहों हिंदू पाद संस्क्रिद पाशादा होना सुनके पारतेंदू बाबा बाबू हरीश चंदर दा लेख जादा आया जिस दा सार यों है दखना दे के जही बवस्ता चाहिए पंड़त जीतों ले सकी दी है और जो बात शास्त्रा विच्चों सिद करोणी चाहो सो सिद हो जान दी है उना ने थे उदा अरण दिती के किसे ने प्रशन कीता के पंड़त जी क्या आप क्रिस्तान और मुसल्माना नो भी किसी प्रमान और जुक्ती नाल हिंदू सिद कर सक दे हो ते पंड़त जी दा शिरार्ती उत्तर सी हां दखना ले आओ उने सिद कर दे है ते प्रशन करता ने प्रशन कीता के किस तरह ते पंड़त जी ने चातरपुर्दी नाल उत्तर दता के पाई क्रिस्तान और मुसल्मान ता शुद बरा मनहन असल बात यह है कि यादमां दे दो प्रोहत से एक नो क्रिशन पगवान मन्या करदे से इस करके उदा नाओं प्रोहत दा क्रिशन मान्या हो गया दूजे नो क्रिशन जीदा पाई बलपदर जेनो मुसल्वी आखदे सन ओ मन्या करदा सी एस करके उसदा नाओं मुसल्माने हो गया एदो में क्रिस्तान और मुसल्मान मात उना प्रोतां दी संतान हान पाव इते एक तर्क वेचे पाईकान सिंग नाबाजी ने दस्या है कि चतरवामन कि में हर तरांदे अर्थनू आपने इन सार टाल लेंदा है सो किसे ने स्वाल कीता कि क्रिस्तान और मुसल्मान एना नू सिद करके दखाओ कि एवी ब्रामन हन ते और ब्रामन ने एक कहानी करले के एक प्रोहत जो सी ओसनो क्रिश्न माराज मनदे सन इस करके उदाना क्रिश्न मानने होगे दोजय क्रिश्न माराज इदिया जो प्रहासी पाई्सी मुसल्व ओ मनिया करदा सी इस करकी ओस प्रोहत दाना मुसलमाने होगे ए दोमे क्रिस्तान और मुसलमान मात उना प्रूतां दी संतान हन लोकानू संस्क्रेट दा शुद उचारन नी करना होंदा इस वास्ते क्रिशन मानेह दी जगा क्रिष्तान और मुसलमान दी जगा मुसलमाना कर लग पाए त्यो ओ इते तर्क विच बलास विच लेख देने के पंदत जी क्यां लेगे लेए दकھना तानू होने बवास्ता लेखे देने सो पाईशा वे थे अपने हिंदू वीरानों संबोधन होंके केंदेने प्यारे हिंदू भाई सानू आप दे हिंदू पाद दा संस्क्रित सिद होना भी अजही बवास्ता दा ही फाल जापदा है इंद और सिंद पाधतों हिंदू पाध बनना केवल आपदी कपोल कल पना है आपदे प्राजिन गरान ताथों कोई एसेद नहीं हुंदा के ए लफज इंद और सिंद पाधतों बने हां जे है ता उदारनले कोई परसंग दसो एथे तक दा बिर्तांत पाइकान संग जी नाबादी पुस्तक हम हिंदू नहीं विच्चों तन्वाध साथ ले आ गया है सो इसलिए सद्गुरु जी ने रहमत करके जो सानू सिख कौम दी अड्री होंद हस्ती परदान करके वक्री कामदा दर्जा बक्षिश करके नवाजया है सानू सिखानू एस उपर मान होना चाइदा है गौर्व होना चाइदा है के असी सिख साजे गए सिख हाँ सिख रहांगे और समुच्चे जग्दतों नियारे होके विचरांगे इस दे नाड़ी आज सिरी अनंदपुर सहब जी दी तिन सो पजामी सरजना वरे गंड़ते खालसा पंथ दी एस सरजना पुम्मी उपर सानू आपने आपे दी पड़चोड वी अवश करनी चाइदी है कि जो नियारापन गुर्देव सद्गुरु जी ने सनू बक्षिया है कि असाड़े जीवन विच ओ नियारापन है ओ नियारे सिदांत असी परणाए होई हैं जे उत्तर हां विच है फिर ते असी चोजी प्रीतम जी दिया रहमतां दे पातर निश्चे ही हैं ते जे कि ते ओस नियारे पन विच उना नियारे सिदांतां विच तड़े आई पास दी है फिर सनू आपा चीन दें होयां अपनी पोल सुदार के सद्गुरु जी वलों बक्षिश कीतिया रहमतां अपनी चोड़ी पोल ली गुर्चाली देतार नी बन जाना चाइदा है जाद समुच्ची सिख कौम इस रहमतनू अपने हिर्दे रूपी चोड़ी विच पोलवेगी फिर कोई वी ताकत फिर कोई वी शक्ती खालसा पंथ दी सिख कौम दी अडरी हस्ती अडरी होंद तों ना ता मुनकर ही हो सकदी है अते ना एस दी होंद हस्ती नू किसे होर तर्म विच अरलाउन दी चणावती ही दे सकदी है जाद समुच्ची सिख कौम सद्गुर सचे पात्षावलों दरसाई होई गुर चाली रूपी रहमत नू अपने हिर्दे रूपी चोड़ी विच पुआ के ओस रहमत दी मानबच कर्म करके कमाई कर लवेगी फिर दुनियां दी कोई भी शक्ती खालसा पंत दी अड्री होंद हस्तीतों सिख कौम दे नविकड़े पनतों सिख कौम दी अड्री होंद हस्तीतों ना ता मुनकर ही हो सकदी है ना ही एस होंद हस्तीनू किसे होर तरम बिच रलाउन दी चनवती ही दे सकदी है साननू सबनू सेख़खवणवालयानू साबत सूरत दस्तार सिरादेतार नी बणके कलगी तर पात्षा जीवलों बक्षे गुर्सिखी असूलां देतार नी बण साथगुरां दे परुपकारानू एस तर्थ अनंदपुरते अकीदत दे फुलपेट करने ही बण दे हैं गुर्सिखां दे करांवेच जनमें बच्चेयां दे हिरदेयां वेच गुर्सिखी दा बीजतां पेया हुए है पर माया दे प्रवाब अलप बुद्धी अते बाव घंती वाल देह के ओ आपने अंदर ले गुर्सिखी दे संसकार बाहर परगट करनतों अजे चे जिख दे हैं चे जिख करांगे मुन्ने जोगी ते पीसे दारूनों कोई पशान सकेगा जे चे जिख करांगे ते मुन्ने जोगी नूँ ते पीसे दारूनों कोई पशान सकेगा कोई नी पशान सकेगा साधे नालवी वरतारा वरतिया इसे तरह अमरीका वेच नाइन अलैवन पाव 11 स्टंबर दी कटना तो बाद कोज एक शिरारती अते अग्यानी लोका ने सिखानों मुसलमान समझ के शिरारता कीती हैं सन पर कोज एक कटनावां तो बाद अमरीकी सरकार ने सिखान दी वक्री पशान नूलतर सौंदा एक कलंडर पशान पतर दे रुप विच अखवारां अते सारे सरकारी दाफ्तरां पुलीस स्टेशना अउप पर लगाया जिस विच साबत सूर्थ पटका बनन वाले बच्चेयां तो लेके दस्तारतारी सिख खुली दाड़ी पते दस्तारतारी बीबियानियां फोटो परकाश्ट कीती हैं सन ता जो सिखान दी अडरी होंद हस्ती दा ग्यान हो सके ओस कलंडर विच किसे वी कलीन शेवन जहां दाड़ी कटन वाले नो सिख करके नहीं दरसाया गया ओस कलंडर विच किसे वी कलीन शेवन नो जहां दाड़ी कटके अपने आपने आपनों सिख कहोन वाले नो नहीं शामल कीता गया साबत सूर्थ दस्तार तारी सिखानियां फोटों वाँ उस विच परकाश्ट कीतियां गईयां ए थे सोचन वाड़ी गाला के साबत सूर्थ देता अरनी ता सिख कौम दा अंग मने गए ने दाड़ी कटन वाड़ानों सरकार ने सिखी नी मने उना परतीता पराणी कहावत के ना कर दे रहे ना काट दे एहोई टुकी है कलीन शेवन सिख कहला वाड़ा ना हिंदुआ विच ना मुसल्वान विच ते ना ही सिखा विच शमार गणियां जांदा है एसलई कलीन शेवन सिखानों लोग लजादी त्या करके आपने कर मुड़े होना चाइदा है अथे कलगी तर पात्साजी दे पर पकारानों जो हार कर दे होयां नतमस्तक हों दे होयां आपने अमीर विर्षेनों आपने हिरदे विच टकाा के ओस अमीर विर्षेन सार आपना जीवन बसर कर लई तत पर होना चाइदा है आपने विर्षेनल जुड़के असी आपने लोग सुखी पुरलोग सुहले कर सक दे हैं अते ए सानू कर लेने चाइदेने